लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। कोरोना संकट को रोकने के लिए देश में इस समय लॉकडाउन का चौथा चरण लागू है। लॉकडाउन का चौथा चरण 31 मई तक के लिए लागू रहेगा। हालांकि कई राज्यों ने इसे आगे बढ़ाने की अपनी मंशा व्यक्त की है। बहरहाल इसी बीच बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने चौथे चरण का लॉकडाउन खत्म होने से पहले राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बात की और ताजा हालातों पर जानकारी ली। साथ ही उन्होंने देशव्यापी लॉकडाउन को 31 मई के बाद बढ़ाए जाने को लेकर सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से उनके विचार जाने। साथ ही गृहमंत्री अमित शाह ने यह भी जानने की कोशिश की कि अगर देश में लॉकडाउन का 5वां चरण लागू होता है तो उसके लिए गाइडलाइंस क्या होनी चाहिए। वैसे बता दें कि देश में कोरोना वायरस के मामले लगातार बड़ी तेजी के साथ बढ़ते जा रहे हैं और ऐसे में उम्मीद यही जताई जा रही है कि लॉकडाउन और आगे बढ़ सकता है। हालांकि छूट बहुत अधिक हो सकती है। अमित शाह के साथ हुई इस बैठक में सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने अपने विचार रखे। इसी बीच बैठक में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपना रुख साफ करते हुए कहा कि राज्यों की सीमाएं नहीं खोली जानी चाहिए। गौरतलब है कि यह पहला मौका है जब गृह मंत्री शाह ने लॉकडाउन के एक और चरण के खत्म होने के पहले मुख्यमंत्रियों से बात कर उनके विचार जाने हैं। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन सबसे पहले 25 मार्च को लगाया गया था और इसके बाद से इसे अब तक 4 बार बढ़ाया जा चुका है। बहरहाल बता दें कि देश में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 1,65,000 के पार पहुंच गया है। पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड तोड़ 7,466 नए मामले सामने आए हैं। वहीं इस खतरनाक वायरस से अब तक 4,706 लोगों की मौत हो चुकी है।